एक तरफ हिंदू राजा, एक तरफ मुसलमान राजा, दोनों आपस में लड़ते रहते थे। ऐसा हमको एक चित्रण किया जाता है। और इसीलिए अभी आजकल आपके आपके शहर में, जिन लोगों का भी दिल्ली शहर है, अपनी राजधानी में एक और रोड का नाम बदलने की कोशिश हो रही है। कौन सा है वो? अकबर। बोले अकबर मुस्लिम और हमारे महाराणा प्रताप हिंदू, बहुत बहादुर, तो उस बहादुर अपने राजा का नाम वहाँ देना चाहिए। अकबर अपना नहीं है, वो तो विदेशी है। अब ये देशी विदेशी की परिभाषा क्या होती है क्या नहीं अपन देखेंगे। तो यहाँ अपन चलते हैं, एक तरफ अकबर है, एक तरफ राणा प्रताप। और अकबर और राणा प्रताप की लड़ाई हुई थी हल्दी घाटी के मैदान में। एक तरफ किसकी फौज है? अकबर की। एक तरफ राणा प्रताप की। आप देखेंगे, आप हैरान हो जाएँगे, अकबर की फौज में अकबर खुद नहीं है। अकबर के बदले कौन है? राजा मान सिंह। हेलो, अकबर के बदले कौन है? राजा मान सिंह। और राजा मान सिंह के असिस्टेंट जनरल जो हैं वो बड़े प्यारे व्यक्ति हैं कि उनके नाम पे बहुत अच्छी दो हिंदी फिल्में बनी हुई हैं, शहजादा सलीम, मुगल आजम और अनारकली। राजा मान सिंह कौन थे अकबर के? प्रधान सेनापति। सेनापति नहीं, हेलो, सेनापति नहीं, प्रधान सेनापति। और शहजादा सलीम उनके असिस्टेंट। ये अकबर की फौज हो गई। और राणा प्रताप की फौज में उनके जो सबसे बड़े विश्वस्त थे उनका नाम था हकीम खान सूर। दोनों तरफ हिंदू, दोनों तरफ हिंदू, दोनों तरफ मुसलमान। तो ये हिंदू मुसलमान की लड़ाई है या दो राजाओं की लड़ाई है? ये लड़ाई धर्म के लिए है कि सत्ता के लिए? तो जरा अपने प्रधानमंत्री जी को बता दीजिएगा, वो ऐसी उल्टी सीधी क्या फिलॉसफी चल रही, इतनी सरल चीज़ें हैं और ये लोग समझने से इनकार कर रहे हैं। और यही प्रधानमंत्री जी का नाम आया तो थोड़ा और बता दूं, बुरा मत मानिएगा, उनको बताना मत मेरे बारे में। खैर, अपने प्रधानमंत्री जी आए बम्बई हमारे, चुनाव के लिए वोट लेने थे। तो आपको पता है हमारे महाराष्ट्र बम्बई में एक राजा बहुत पॉपुलर हैं। हमारे एयरपोर्ट का नाम, रेलवे स्टेशन का नाम, हमारे बड़े पार्क का नाम शिवाजी। यहाँ तक कि हमारा वड़ा पाव जो है ना, उसको भी हमने नाम शिव वड़ा पाव कर दिया, तब से वो ज़्यादा स्वादिष्ट हो गया। आगे आगे आपको खिलाऊंगा कभी। है क्या ये? खैर, उनको वोट लेने थे तो बोले शिवाजी महाराज इतने महान थे कि उन्होंने औरंगज़ेब का खजाना लूटने के लिए सूरत पर आक्रमण किया। मैं हैरान हो गया। मैं फिर से हिस्ट्री बुक मैंने देखा, औरंगज़ेब का खजाना दिल्ली में था कि सूरत में था? दिल्ली में था। अब शिवाजी महाराज जो हमारे थे, उनकी फ़ौज एक बार सूरत पे आक्रमण करने जा रही थी। तो आपको मैंने बताया क्यों इसकी बात क्यों कर रहा हूँ।
क्योंकि प्रधानमंत्री जी उसको उल्टा बता रहे। तो जब ये फौज सूरत पे आक्रमण करने जा रही थी तो शिवाजी महाराज ने अपनी फौज को तीन इंस्ट्रक्शंस निर्देश दिए। ये इंस्ट्रक्शंस क्या थे? पहला इंस्ट्रक्शन था, देखो भाई, आप जा रहे हो, रास्ते में हजरत बाबा की दरगाह है। हजरत बाबा की दरगाह को कोई नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। उसके उलट मेरी ओर से हजरत बाबा को ये भेंट, गिफ्ट दे देना। नंबर दो, इसी सूरत में फादर एम्ब्रोस पिंटो का एक आश्रम है। फादर एम्ब्रोस पिंटो के आश्रम को कोई नुकसान नहीं होना चाहिए। नंबर तीन, जब आप लूट मार कर रहे हो, अगर आपके हाथ में किसी दूसरे धर्म के मानने वाले की पवित्र पुस्तक, अपन ने पवित्र पुस्तकें देखी, अगर दूसरे धर्म के मानने वाले की पवित्र पुस्तक आ गई तो उसका अपमान मत करो, पूरे आदर के साथ उसको उस धर्म के मानने वाले को दे दीजिए। तो ये हमारे शिवाजी महाराज, और यही शिवाजी महाराज जिनको आज हिंदू धर्म के नाम पे उछाला जाता है। आपको बता दूं, शिवाजी महाराज की फौज में बारह सेनापति थे जो मुसलमान थे। और तो और एक बार वो शिवाजी महाराज की एक कहानी से पूरा क्लियर हो जाएगा कि उनकी क्या राय थी और ये हिंदू मुसलमान का क्या चक्कर है। एक बार शिवाजी घोड़े पे बैठ के जा रहे थे, उनके जासूस ने देखा कि उनकी कमर में तलवार नहीं है। तो जासूस, उनका जो बॉडीगार्ड था, बड़ा डिस्टर्ब हो गया। उसने कहा, महाराज आप कहाँ जा रहे? तो शिवाजी ने कहा, मैं अफजल खान को मिलने जा रहा हूँ। बोले, अच्छा आप अफजल खान को मिलने जा रहे हैं, तो ये बताइए आपकी तलवार कहाँ है? शिवाजी कहते हैं, भाई देखो, अफजल खान और मेरे बीच में एक समझौता हुआ है, अंडरस्टैंडिंग है कि जब हम मिलेंगे हमारे पास कोई हथियार नहीं होगा। तो जासूस और डिस्टर्ब हो गया। उसने बोला, महाराज जरा नीचे उतरिए। शिवाजी नीचे उतरे। तो जासूस बड़े अजीब सवाल पूछता है उनसे, अजीब पर उसका एक मतलब रहता है। तो जासूस बोलता है, महाराज ये बताइए आपकी हाइट कितनी है? शिवाजी हैरान हो गए, ये कोई मेरा रिक्रूटमेंट कर रहा है क्या, मेरे को कोई नौकरी पे ले रहा है क्या? फिर भी खैर बॉडीगार्ड था तो उसको जवाब देना पड़ा। बोले मेरी हाइट होगी कुछ पाँच फुट छः इंच। बोले आपकी हाइट पाँच फुट छः इंच है। अफजल खान की हाइट क्या है? अरे अफजल खान तो बोले पठान है, छः फुट से भी लंबा है। फिर बोले आपका बॉडी साइज़ क्या है? आजकल तो बॉडी साइज़ बताना बड़ा इजी है ना, शर्ट की साइज़ से small, medium, large, extra large. अब शिवाजी उस समय तो और रेडीमेड शर्ट्स होते नहीं थे, तो शिवाजी ने कहा होगा मेरा साइज़ मीडियम टू लार्ज है। बोले अफजल खान का साइज़ क्या है?
बोले, अफजल खान का साइज़ तो एक्स्ट्रा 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 लार्ज होगा। तो बोले, महाराज, जब आपको वो मिलेगा बिना हथियार के तो आपका वो गला दबा के आपका मर्डर कर सकता है कि नहीं? शिवाजी ने कहा, ये बात तो सही है। तो बोले, महाराज, भोले मत बनो, ये गुप्त हथियार, पहचाना आपने? वाघ नख, आयन क्लॉज, ये गुप्त हथियार साथ में लेके जाइए। शिवाजी महाराज ने अंगूठियों के नीचे वाघ नख को छुपा लिया। और ये जासूस का नाम जरा मैं पूछना चाहता हूँ आपसे, ये जास, शिवाजी महाराज, उनके जासूस का नाम था रुस्तम जमान। शिवाजी महाराज के अठारह बॉडीगार्ड थे, उसमें से बारह बॉडीगार्ड मुसलमान थे। शिवाजी महाराज घोड़े पे बैठे गए, अफजल खान के तंबू के पास पहुँचे। जैसे ही तंबू के पास पहुँचे, अफजल खान ने उनको देखा, ज़ोर से जंप लगा के बाहर आया और ज़ोर से चिल्लाया, शिवा शिवा, और आके सीधा उसके, उनके गले पे हाथ रख दिया। शिवाजी महाराज तैयार, वाघ नख निकाला, अफजल खान के पेट में डाल दिया। जैसे ही वाघ नख अंदर गया, अफजल खान गिर गया, मरने पे आ गया। और अफजल खान की तरफ से उनके सचिव, सेक्रेटरी आए, उन्होंने तलवार निकाली और शिवाजी को मारने की कोशिश की। और वो सेक्रेटरी का नाम भी बड़ा इंटरेस्टिंग है, सेक्रेटरी का नाम है कृष्णा जी भास्कर कुलकर्णी। कृष्णा जी भास्कर कुलकर्णी किसके साथ है? अफजल खान के साथ है। रुस्तम जमान किसके साथ है? शिवाजी के साथ है। तो ये हिंदू मुसलमान का राजा है कि सवाल है कि दो राजाओं का सवाल है? दो राजाओं।